है।
In the streets of Old Delhi, a pitched battle between Hindus and Sikhs. The cause? The Congress Working Committee's recommendation to form a separate Sikh state to be called Punjabi Suba. With other riots elsewhere caused by food shortage, India is beset by trouble.
और इसको देखकर गवर्नमेंट ने पंजाबी सूबा मूवमेंट का जो स्लोगन था उसको बैन कर देते हैं और 12,000 लोग जो वहाँ पर नारे लगा रहे थे उनको अरेस्ट कर लिया जाता है और लगभग 21,000 अकालियों को भी अरेस्ट कर लिया जाता है। इसके बाद 1956 में गवर्नमेंट लेकर आती है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956। अब देखो भारत एक सेकुलर कंट्री है, तो फिर हम धर्म और जाति के आधार पर स्टेट को नहीं बना सकते और ये बनाना सही भी नहीं होता, तो फिर लैंग्वेज के आधार पर स्टेट को बनाया गया। अब देखो आज़ाद होने के बाद हमारा मैप कुछ ऐसा था, लेकिन स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 आने के बाद हमारे भारत का मैप कुछ ऐसे दिखने लगा था और पंजाब को पेप्सू के साथ मर्ज करके एक बहुत ही बड़ा पंजाब बना दिया जाता है। अब देखो सिख लोग इसको देख कर ना और भी ज़्यादा भड़क जाते हैं और यहाँ से पंजाबी सूबा मूवमेंट और भी ज़्यादा जोर पकड़ लेता है और लगभग 10 साल तक ये आंदोलन चलता रहता है। लेकिन जब भारत पाकिस्तान का वॉर हुआ तो सिख सोल्जर ने भारत को फुल सपोर्ट किया और जितने सिख लोग आंदोलन कर रहे थे उसको रोककर भारत सरकार के साथ खड़े हो जाते हैं। अब देखो ये सब देखकर 1966 में इंदिरा गांधी ने सिख कम्युनिटी की बात मान लेती हैं। हिंदी बोलने वालों के लिए हरियाणा, सिखों के लिए पंजाब और तीसरा हिस्सा था चंडीगढ़, जिसे दोनों स्टेट की राजधानी बना दिया जाता है। इसके अलावा पंजाब के अंदर जो हिली एरियाज था उसको हिमाचल प्रदेश के अंदर मिला दिया जाता है। इससे पंजाब में कुछ साल तक शांति बनी रही, लेकिन 1973 में शिरोमणि अकाली दल ने 12 लोगों की एक कमेटी बनाई जिन्होंने आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन को पास किया। अब देखो इस रेजोल्यूशन की तीन बड़ी मांगे थी, चंडीगढ़ को पंजाब में वापस लाना, दूसरी मांग थी पंजाब का पानी पंजाब को ही मिलना चाहिए। अकाली दल ने आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन को पेश तो किया पर इसको लोग भूल गए। लेकिन कुछ साल बाद एक आदमी इस डॉक्यूमेंट के बारे में फिर से बात करने लगता है। उसका नाम था जनरल सिंह भिंडरावाला। जनरल सिंह भिंडरावाला सिख ऑर्गेनाइजेशन का लीडर था जिसका नाम था दमदमी टकसाल, और भिंडरावाले गाँव गाँव जाकर ड्रग्स और अल्कोहल के खिलाफ आवाज उठाता था, जो कि एक अच्छी चीज होती है। और जो अच्छी चीज नहीं होती कि वो हथियार उठा लेता है खालिस्तानी की डिमांड करते हुए। और तभी 1981 में पूरे देश के अंदर सेंसस स्टार्ट हो जाता है। अब देखो सेंसस में ना आपकी मातृभाषा पूछा जाता है और इसमें होता यह है कि जैसे पंजाब में ज्यादा लोग अगर पंजाबी मातृभाषा बोलेंगे तो पंजाबी लैंग्वेज को ज्यादा इंपॉर्टेंस मिलेगा, और अगर ज्यादा लोग हिंदी मातृभाषा बोलेंगे तो हिंदी को ज्यादा इंपॉर्टेंस मिलेगा। तो इस वजह से भिंडरावाले ने पंजाब के लोगों को कहा कि सब लोग अपनी मातृभाषा पंजाबी ही बताएंगे।
और ये सब सुनकर वहाँ के हिंदू डर जाते हैं। लेकिन पंजाब केसरी जो न्यूज़पेपर था उसके एडिटर लाला जगत नारायण, उन्होंने कहा कि हिंदू लोगों को डरने की जरूरत नहीं है। आपसे जब पूछा जाए तो आप लोग अपनी मातृभाषा हिंदी ही बताएं, और इस चीज को वो अपने न्यूज़पेपर में डेली पब्लिश करते थे। लेकिन इस वजह से उनको गोली मारकर हत्या कर दिया जाता है और इस इंसिडेंट को लेकर गवर्नमेंट के ऊपर बहुत ही ज्यादा प्रेशर बढ़ने लगता है। फिर जाकर गवर्नमेंट भिंडरावाले को अरेस्ट करती है और जैसे ही गवर्नमेंट भिंडरावाले को अरेस्ट करके जेल में लेकर जाती है तो पूरे पंजाब के अंदर वायलेंस होने लगता है। और इतना बड़ा वायलेंस होने लगता है कि गवर्नमेंट के हाथ से ये वायलेंस आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। तो इसकी वजह से भिंडरावाले को जेल से छोड़ना पड़ा शांति बनाने के लिए, और जेल से आने के बाद भिंडरावाले की पॉपुलैरिटी और भी बढ़ जाती है। और जैसे ही 1982 में भिंडरावाले ने धर्म युद्ध मोर्चा चालू किया, पंजाब में फिर से वायलेंस स्टार्ट हो जाता है। और 1983 में अमृतसर से दिल्ली जा रही बस को हाईजैक कर लिया जाता है, जिसमें हिंदू पैसेंजर को उतारकर गोली मार दिया जाता है। अब यहाँ से पंजाब में वायलेंस एक बार फिर से आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। इसके बाद पंजाब में प्रेसिडेंट रूल लगा दिया जाता है। अब यहाँ से भिंडरावाले अपने काम करने वाली जगह को गोल्डन टेम्पल के अंदर जो अकाल तख्त है वहाँ पर शिफ्ट कर लेता है,
Bhindranwale took up residence in the Golden Temple.
ताकि वो वहाँ पर सेफ रहे, क्योंकि भिंडरावाले को पता था कि सरकार की इतनी हिम्मत नहीं होगी कि वो गोल्डन टेम्पल के अंदर घुसे। ये यहाँ से एंट्रेंस होती है और ये दरबार साहिब है और यहाँ पर है अकाल तख्त, और इसके अंदर से ही भिंडरावाले अपने काम को अंजाम देता था। और भिंडरावाले ने गोल्डन टेम्पल के अंदर बहुत ही ज्यादा हथियार जमा कर रखा था और वहीं से भड़काऊ भाषण देता था, और इसकी वजह से पंजाब में वायलेंस और तेजी से बढ़ने लगा। अब देखो, गोल्डन टेम्पल से खालिस्तानियों को हटाने के लिए 1984 में इंदिरा गांधी ने ब्लू स्टार ऑपरेशन चालू किया।
It took an entire battalion of Indian troops backed by tanks and rockets to storm the Sikh Golden Temple in Amritsar.
Bloodletting began in earnest on the 5th of June, 1984. Codenamed Operation Blue Star, the Indian Army, on orders from Prime Minister Indira Gandhi, attacked the Golden Temple.
Punjab में वायलेंस इतना तेज होने की वजह से ये ऑपरेशन को 2 या 3 दिन के अंदर खत्म करना था।
इस ऑपरेशन में खालिस्तानियों को मार दिया जाता है, जिसमें जनरल सिंह भिंडरावाला भी होता है।
Bhindranwale died in a hail of bullets, along with as many as 500 of his supporters.
और फिर आर्मी ने गोल्डन टेम्पल को अपने कंट्रोल में ले लिया। अब देखो, आर्मी ने गोल्डन टेम्पल को अपने कंट्रोल में तो ले लिया, लेकिन इस ऑपरेशन की वजह से गोल्डन टेम्पल को बहुत ही ज्यादा डैमेज हो चुका था। और जब लोगों ने गोल्डन टेम्पल को डैमेज देखा तो लोगों ने कसम खाई, जिन लोगों ने ये सब किया है उन सब की जान ले लेंगे। 31 अक्टूबर 1984 को इंदिरा गांधी जी के दो सिख बॉडीगार्ड बेअंत सिंह और सतवंत सिंह ने 18 गोली मारकर उनकी हत्या कर देते हैं। इसके बाद पूरे भारत में एंटी सिख दंगे होने लगते हैं और जो दंगा करने वाले लोग थे वो पूरे पंजाब के अंदर फैल जाते हैं और सिख लोगों को ढूंढ ढूंढ कर मारने लगते हैं। 8000 से भी ज्यादा बेगुनाह सिखों को मार दिया जाता है और उस समय पूरे पंजाब में खून की नदियां बह रही थी।
ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਜ਼ਮ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜ਼ਾਲਮ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਹਤਿਆਰੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਇਸ ਨਾਲੇ ਵਿੱਚ ਢੇਰ ਕਰ ਕਰਕੇ ਸੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਸੀ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਉੱਤੇ ਉੱਤੇ ਤੈਰ ਰਹੀਆਂ ਸੀ। ਇੰਨੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਸੀ ਕਿ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਬੱਚੇ ਇੱਧਰ।
अब देखो, ऑपरेशन ब्लू स्टार से भिंडरावाले को तो मार दिया गया, लेकिन भिंडरावाले के जो सपोर्टर्स थे वो अभी भी दिल्ली और अब्रॉड में दंगे करवा रहे थे। जून 1985 में खालिस्तानी टेररिस्ट ने एयर इंडिया फ्लाइट जो कनाडा से इंडिया आ रहा था उसको बम से उड़ा दिया, जिसमें 329 लोगों की जान चली जाती है। इसे रोकने के लिए सरकार ने ब्लैक थंडर जैसे कई छोटे और बड़े ऑपरेशन लॉन्च किए और इस दंगे को काबू करने के लिए लगभग 10 साल लग जाते हैं। KPS Gill जैसे बहादुर ऑफिसर चुन चुन कर खालिस्तानियों का सफाया कर देते हैं।